ऐसी बहुत सारी फैमिली है जिनकी फाइनिशिल कंडिशन उतनी अच्छी नहीं है देखो ऐसे महाराश्टर कि आप जितने भी सारी कॉलेजिस की में बात करो तो मिनीमम इंजिनिर कॉलेज की फीज है वह 1.5 lakhs है अभी सबसे पहले eligibility criteria के बारे में हम देखेंगे कि यह कौन-क इस वीडियो में आप सभी स्टुडेंट्स को मैं डीटेल में बताने हो कि EWS क्या होता है TWS क्या होता है कुन-कुन से स्टुडेंट्स एलिजीबल है इसके लिए कैसे apply करना है क्या-क्या documents लगने ओले इसका क्या benefit है counseling process में क्या benefit होने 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 सब कुछ हम लोग detail में discuss करने वीडियो में आज के इस वीडियो के बाद आप सभी स्टुडेंट्स को EWS, EBC, TFWS से related कुछ भी एक single doubt भी नहीं बचेगा तो प्लीज पूरे वीडियो को end तक ज़रूर देखना सारी चीजे जो है मैं detail में explain करने ओलो सब कुछ हम लोग detail में देखने वाले ऐसी बहुत सारी family लिए जिनकी financial condition उतनी अच्छी नहीं है देखो ऐसे महाराष्टा कि जितने भी सारे colleges की मैं बात करो तो minimum engineering college की जो fees है वो 1.5 lakh है अगर government colleges की भी मैं fees देखू तो आपे 90,001 lakh लेकिन वो सारे government colleges का आपको cut off तो पता ही होगा कितने जादे cut off है अभी जिनके कम marks है जिनकी financial condition उ उन सभी students क्या करें अब देखो यह जो EWSA, TFWA से यह आपके लिए काफी फाइदे मंद हो सकता है यह आपके लिए काफी beneficial हो सकता है वीडियो को start करने से पहले हमारा first batch counseling का जो है almost full होने वाला है sessions हमारे start होने वाले देखो इस counseling में जो हमें सिभ college की list ही नहीं provide करने वाला हू जो best to best हो सकता है जो भी students की financial condition उतनी अच्छी नहीं है तो जितना हो सकता है maximum आप सभी students को जिन students की financial condition उतनी अच्छी नहीं है उन सभी students के लिए best to best college जो है arrange करने की मैं कोशिश करूँगा उसके according जो आपके college की list में provide करूँगा ताकि आपको best affordable fees में जो आपको best engineering college मिल सके देखो बहुत सारी चीज़े है personal counseling में entire two month का ये process होने वाला है सारी चीज़े आपको यहाँ पे दीख रही होगी screen पे option form से related सारे doubts आपके clear किये जाएंगे cap round के registration form से related सारे doubts आपके clear किये जाएंगे सब कुछ आप यहाँ पे detail में देख सकते हो screen पे जो भी student interested है वो description box check कर लि counseling का course नहीं दीख रहा होगा तो आपको login as a student करना है तब ही जो है वो आपको personal counseling course दीखेगा वहाँ से आपको enroll करना है enroll करने के बाद आपको रात में 2-3 बचे तक WhatsApp group में add किया जाएगा तो चलो आते हम लोग video के main topic पे EWS that is economically weaker section अभी सबसे पहले eligibility criteria के बारे में हम देखेंगे कि यह कौन-कौन से student जो है EWS के लिए eligible है तो सबसे पहले देखो जो category वाले students है जो OBC, SBC, ST, NT जो भी category वाले students है वो EWS के लिए apply नहीं कर सकते EWS जो है economically weaker section जो है स्रीपोसीप open category जनरल category वाले students के लिए ही है open category students ही जो है EWS के लिए apply कर सकते है यहाँ पे bracket में मैंने conditions applied लिखी है अब वो conditions क्या है हम लोग video के आगे देखने वाले then उसके बाद OMS students जो है EWS के लिए apply नहीं कर सकते then उसके बाद जो है state और central EWS यह एक बहुत सारी students को confusion है कि भाई हम लोग state का बना या central का बना है देखो अगर आप state का बनाते हो ज्यादा preferable यह है कि आप state का EWS बनाई है देखो आप जो भी students महाराष्टा के students है उन सभी students को यह scholarship provide की जाती है तो अगर आप महाराष्टा में रहते हो और महाराष्टा के colleges में अगर आप admission ले रहे तो obviously आपको state का ही EWS बनाना है central का EWS नहीं बनाना है आप कहीं महाराष्टा के भार colleges में admission लेने नहीं जा रहे आप महाराष्टा के colleges में admission लेने जा रहे तो आपको state का ह EWS लगेगा ठीक है और यहां पर एक eligibility criteria है कि आपकी annual income आपकी family के annual income जो है less than 8 lakh होनी चाहिए अब ही यहां हम लोग benefits के बारे में देखेंगे कि EWS EBC का क्या benefit है EBC जो है economically backward class है अब EWS और EBC दोनों सेमी है यहां पर एक major doubt आप सभी students का मैं clear करूँगा अब EWS क्या होता है जो भी students के पास EWS का certificate available होता है जो cap round के समय आप EWS select करते हो तो आपको जो है option form feeling करने के बाद जो allotment आता है वो EWS की seat आपको allot होती है अब जो भी students EBC से belong करते है that is economically backward class जीन की family income less than 8 lakh है वो लोग EBC में आते अब उनका जो admission ओपन category में ही होने वाल है लेकिन admission होने के बाद वो scholarship के लिए apply कर सकते है आपकी अगर annual income less than 8 lakh है तो अब यहाँ पर benefits के अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहला जो major benefit है कि आपकी 50% tuition fees जो है off हो जाती है अगर suppose कुई college की डेल लाग fees है तो यहाँ पर जो आपके around 60-70,000 रूपीज जो है आपके बज जाते है 60-70,000 का fees का आपको concession मिलता है 50% tuition fees जो है off हो जाती है यह same जो है OBC के लिए भी apply होता है OBC में भी 50% tuition fees off होती है then cut off में आपको benefit देखने को मिलेगा अब top colleges में cut off इसका ज्यादा जाएगा लेकिन जो average colleges है उन सभी colleges में general से as compared to EWS वालों का cut off जो है low जाता है then third benefit यह है कि हर एक college में महराष्टा की जितने सारे colleges से सारे के सारे colleges में 10% seat जो है EWS students वालों के लिए reserved है अगर 60 seat है in tech capacity कोई college के अगर 60 है तो 6 seat जो है वसी पोसी EWS category वाले students के लिए तो यह major benefits है EWS, EBC वाले students के लिए अब you can save up to 3 lakhs rupees in 4 years देखो अगर कोई college की fees 15 lakh है तो हर साल आपके 70,000 rupees बच रहे अब कोई-कोई colleges की 1.8 lakh, 2 lakhs ऐसे भी fees है कोई के engineering colleges की वहाँ पे भी आपके around 80-80,000 rupees बच जाते है तो around आपके 3 lakhs जो है EWS के तुरू बच रहे जिनकी भी annual income less than 8 lakh है वही सभी students जो है इसके लिए apply कर सकते है अभी apply करने के लिए कौन-कौन से documents लगेंगे अभी हम लोग यह देखेंगे तो यहाँ पर आप screen पर देख सकते हो यह total 6 documents है सबसे पहला income certificate, income certificate पे less than 8 lakh annual income होना चाहिए देन domicile of father आपके father का domicile होना चाहिए अब यह domicile जो आप अपने father का बना सकते हो देखो अभी जो भी students का 18 age complete नहीं है तो आपका domicile नहीं बनेगा आपके father या फिर mother की name का domicile बनेगा ठीक है देन उसके बाद living certificate लगेगा आपको then 1967 अब सबसे most important EWS वालो के लिए सबसे most important यही proof है कि आपको 1967 का proof दिखाना है कि that you are belongs to maharashtra state अब maharashtra state में 1967 से रह रहे हो यह आपको show करना पड़ेगा EWS के लिए अब काफी सारे students के पास यही document major यह document नहीं होता है लेकिन जो भी students maharashtra से belong करते हैं जिनका गाव maharashtra मे नहीं है उन सभी students के बास usually कुछ ना कुछ documents रही जाता है पापा का document या फी grandfather का LC certificate ऐसे कुछ ना कुछ तो document रहता ही है तो आपका EWS certificate जो है बन जाएगा then fifth जो document है that is effidavit अभी effidavit क्या होता है self declaration form अभी जो मैंने स्टार्टिंग में वीडियो के स्टार्टिंग में बताय जाता condition applied अब condition applied क्या है हम लोग इसके बाद देखने वाले उसके लिए आपको एक self declaration form फिल करना होगा है self declaration form आपको बनाना होगा जहाँ पे सभी conditions को जो है वहाँ पे आपको note down करना है then उसके बाद updated अदारकारण और एक bank account भी आपको लगने वाले जहाँ पे आपको scholarship की amount व parents का भी दोनों का आपका अदाकारण updated होना चाहिए spelling mistake नहीं होनी चाहिए अदाकारण जो भी students की mistakes है try करो जितना जल्दी हो सकता अब update करानी की कोशिश करो ठीक है अभी हम लोग देखते हैं यहाँ पे conditions क्या है अब यहीं सबसे most important part है इस वीडियो का देखो conditions क्या है annual income less than 8 lack है पहली conditions तुम मैंने already बता दिये second condition जो है agriculture land अगर खेती है अगर आपके पापा के नाम से कोई खेती registered है वो less than five acres होनी चाहिए ठीक है agriculture land जो हो less than five acres होना चाहिए दान उसके बाद next जो है flat less than thousand square feet आप जो भी घर में रह रहे हो वो thousand square feet से कम होना चाहिए यहाँ पे जरूरी बहुत है कि आपके पापा या मम्मी के नाम पे जो भी फ्लाइड रेजिस्टर्ड है less than thousand square feet होना चाहिए more than thousand square feet नहीं होना चाहिए आपके मम्मी पापा के नाम पे कोई भी अगर flat रेजिस्टर्ड है तो अब यह जितनी भी conditions है एक बार अपने मम्मी पापा को show करो अब यह आपके मम्मी पापा ज्यादा अच्छे से understand करेंगे ठीक है नेक्स्ट जो है government jobs नहीं होनी चाहिए आपके family member में आपके मम्मी पापा को कोई government jobs नहीं होनी चाहिए तब ही आप जो है इसके लिए apply कर सकते है और यह जितनी भी conditions मैं बता रहा हूँ इसी open category वाले students के लिए then last जो है residential plot not more than 100 square art आपका जो भी residential plot होगा तो वो 100 square art से ज्यादा नहीं होना चाहिए यह सारी conditions है I hope EWS से related सारे doubts आपके clear हो गए होंगे कैसे apply करना है क्या benefits है उसकी क्या conditions है सारी चीज़े हम लोग ने detail में देख ली अभी बसता है TFWS अब TFWS क्या होता है tuition fees waiver scheme अब यह बहुत ही simple है इसको understand करना बहुत ही simple है TFWS के लिए महाराष्टा का हर एक student apply कर सकता है कोई भी student जो है TFWS के लिए apply कर सकता है सभी के सभी students जो है eligible है TFWS के लिए ठीक है income बस less than 8 lakh होनी चाहिए and यहाँ पे इसका जो major benefit यह है कि आपकी 100% tuition fees off हो जाती है 18 से 25,000 इस range में आपकी college की fees हो जाएगी per year आपकी 18 से लेके 25,000 per year की fees आपकी इतनी होगी अगर आप TFWS के through अगर seat लोगे तो अब यहाँ पे यह point है कि जितने भी सारे महाराष्टा के colleges है तो उन सभी colleges का TFWS का cutoff काफी high जाता है अगर suppose कोई college का cutoff 90 है general category का cutoff 90 है तो TFWS का cutoff 93 होगा same college का cutoff colleges का cutoff काफी high जाता है and TFWS के लिए भी जो है around 5% seats reserved होती है और TFWS के लिए भी around 5% seats जो है reserved होती है 5 to 10 3 to 6 seats जो है TFWS students के लिए reserved होती है I hope सारे doubts आपके clear हो गए होंगे कुछ भी अगर आपसके doubts होते है तो comment section में मुझे बताओ सारे doubts हम लोग clear करेंगे अभी EWS, EBC, TFWS क्या होता है यह आप सभी students को समझ गया होगा hopefully सारे बहुती basic language में आपको मैंने समझानी की कोशिश किया अगर आपको personal counseling से related कुछ भी अगर inquiry करनी है तो आप ये दो number पर contact कर सकते हो sessions हमारे start होने वाले जितना जल्दी हो सकता आप enroll कर लीजे first batch हम लोग का full होने को आए मिलते है फिर next video में आए होब आज का वीडियो आपको useful लगा होगा और ऐसी useful videos देखने के लिए चैनल को जब से जब सब्सक्राइब करना मिलते हैं फिर next video में तब तक के लिए thank you